हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ मोटापे के बारे में। आपने ज़्यादातर कई लोगों में ये मोटापे की समस्या देखी होगी। ज़्यादातर लोग मोटापे को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं। यहाँ तक मोटापा इतना बढ़ जाता है कि उनके शर्ट की बटन तक सही से बंद नहीं होती। ये प्रॉब्लम सिर्फ लड़कों में ही नहीं देखने को मिलती, लड़कियाँ भी अपने मोटापे की वजह से काफ़ी परेशान रहती हैं। अगर वो कोई अच्छी ड्रेस पहनना भी चाहें तो उनके शरीर पर जचती ही नहीं। मोटापा कम करने के लिए लोग महंगी से महंगी दवाइयाँ लेते हैं या फिर डाइटिंग शुरू कर देते हैं। फ़ायदा कुछ नहीं, मोटापा रुकने का नाम नहीं। करें तो क्या करें, अपने pet ki charbi को कैसे कम कर सकते हैं? कसरत भी करते हैं, जिम भी ज्वाइन करते हैं, लेकिन फ़ायदा नहीं होता। तो आज मैं आपको ऐसा उपाय बताने वाली हूँ, नेचुरल घरेलू नुस्खा, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। आप खुद देखेंगे, इस नुस्खे को एक बार आजमाएंगे, आपको खुद फ़र्क महसूस होगा और काफ़ी हद तक आप अपने मोटापे को कंट्रोल कर सकते हैं। धीरे धीरे मोटापा हमेशा के लिए चला जाएगा। तो उसके लिए दोस्तों आपको लेना है 60 ग्राम अजवाइन, 60 ग्राम जीरा, दोनों को आपको एक में मिक्स कर लेना है और कढ़ाई को धीमी आंच पे चढ़ाकर अच्छे से भून लेना है। हल्का ब्राउन होने तक, जले नहीं, ये आपको ध्यान रखना है। फिर जैसे ही आपको लगे कि ब्राउन कलर आ गया है और जीरा और अजवाइन अच्छे से भुन गया है तो उसको ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद उसमें मिक्स करना है 30 ग्राम सौंफ और स्वादानुसार नमक। अब ये चारों चीज़ें आपको मिक्सी के जार में अच्छे से पीस लेनी है। जैसे ही पिस जाए आप एक डिब्बे में भर कर रख लीजिए। आपके मोटापे को बढ़ने से रोकने के लिए ये रामबाण चूर्ण तैयार है। ये जो चूर्ण बना है ये आपको काफ़ी फ़ायदा करेगा और आपको इसको कैसे लेना है वो मैं आपको बताती हूँ। अब आपको रात को खाना खाने के एक घंटे के बाद गर्म पानी के साथ एक चम्मच चूर्ण जो आपने बनाया है डेली रात को सोने से पहले लेना है। इससे आपका पेट भी साफ़ होगा, पेट मुलायम होगा, चर्बी भी घटेगी। धीरे-धीरे आपका मोटापा कम होने लगेगा। ये चूर्ण आपको मोटापे से निजात दिलाएगा।
बस साथ में थोड़ी सी एक्सरसाइज, ये नहीं कि खाया और एक जगह पे बैठे रहें। खाने के आधे घंटे बाद 10-15 मिनट टहलना बहुत ज़रूरी है। अगर आप साथ में ये इतना काम और कर लेंगे तो आप खुद देखेंगे कि मोटापा आपसे कोसों दूर रहेगा, आपके पास आएगा ही नहीं। और आप अपने शरीर को जब फिट देखेंगे तो आपको खुद अच्छी फीलिंग आएगी। तो दोस्तों, आप मेरे कहने से एक बार ये नुस्खा ज़रूर आजमाइएगा। तो ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलूँगी मैं एक नई जानकारी के साथ। Thank you.